दोस्तों, आज मैं आपको बारिश में भाभी मायके नहीं जाएगी कहानी सुना रही हूँ। बरसात का सीजन चल रहा था तो कभी बारिश कभी धूप हो रही थी। सुनीता अपने पोते चीकू को खिला रही थी, तभी सुनीता की बेटी राखी वहाँ आई और बोली, माँ चीकू को मुझे दे दो थोड़ी देर, मैं इसे खिला लेती हूँ। और रश्मि भाभी कहाँ है? सुनीता, हाँ हाँ ले खिला ले, थोड़ी देर बाहर भी घुमा के ले आ। रश्मि बहू सब्जी लेने बाजार गई है, बस आती ही होगी। फिर राखी ने चीकू को ले लिया। चीकू रो रहा था। सुनीता कहती है, लगता है चीकू को भूख लग रही है, इसलिए चीकू रो रहा है। राखी कहती है, माँ लो अब बारिश भी पड़ने लगी, अब तक तो भाभी को आ जाना चाहिए था। तभी रश्मि भी आ गई, वो बारिश में भीग चुकी थी। रश्मि कहती है, ओफो आज तो कोई रिक्शा भी नहीं मिल रहा था बारिश की वजह से, बड़ी मुश्किल से एक रिक्शे वाला चलने को तैयार हुआ तब मैं यहाँ पहुँची हूँ। सुनीता कहती है, अरे बहू कितनी देर से चीकू रो रहा है, अगर तुम इसका दूध बना के रख जाती तो कम से कम हम इसे पिला तो देते। राखी भी कहती है, भाभी अब आप ही चीकू को चुप कराओ, देखो मैं इसे घुमा कर भी ले आई पर ये चुप ही नहीं हो रहा, आप ही संभालो अब अपने चीकू को। उस दिन की बारिश पूरे पाँच दिन तक पड़ रही, मानो बारिश की झड़ी लग गई हो। अगले दिन रोहित कहता है, अरे रश्मि मेरा टूर पे जाना बहुत ज़रूरी है, ऑफिस का कुछ ज़रूरी काम है, तुम अपने मायके बाद में चली जाना, बाद में जितने चाहे उतने दिन रह लेना। रश्मि, नहीं नहीं रोहित, देखो मैंने आपको पहले ही कहा था इस हफ्ते मुझे अपने मायके जाना है, और देखो अब मैं अकेली भी जा सकती हूँ, मैं एक टैक्सी बुक करके चली जाऊँगी, तुम भी तो जा रहे हो, फिर मैं यहाँ अकेली क्या ही करूँगी। रोहित, ठीक है चले जाना, पर बारिश देख लेना, साफ मौसम हो तभी जाना। रश्मि, हाँ हाँ आप फिक्र मत करो, मैं मैनेज कर लूँगी। फिर रोहित तो अगले ही दिन टूर पे चला गया। रोहित के जाते ही रश्मि भी अपना सामान पैक करने लगी अपने मायके जाने के लिए। आज बारिश भी तेज पड़ रही थी, पर रश्मि पहले ही टैक्सी बुक कर चुकी थी। रश्मि टैक्सी वालों को फ़ोन करती है, अरे भैया मैं कब से आपको फ़ोन मिला रही हूँ, आप अभी तक आए क्यों नहीं? टैक्सी वाला कहता है, अरे मैडम मैं आज नहीं आ सकता, सड़कों पर पानी भर गया है, ऐसे में मैं आ नहीं पाऊँगा, एक जगह पेड़ भी गिरा हुआ है, लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से घूम के जा रहे हैं, देखो आप कोई और टैक्सी कर लो। रश्मि, अरे हेलो हेलो सुनो तो, ओफो ये टैक्सी भी कैंसिल हो गई, क्यों ना मैं बैग लेकर बाहर तक चली जाऊँ, वहाँ से कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिल जाएगा, ऑटो मिल जाएगा तो उसी में बैठ के चली जाऊँगी।
सुनीता कहती है, अरे बहू, बारिश तो देख कितनी तेज पड़ रही है, ऐसे में जाना सही नहीं होगा। जब कल बारिश रुक जाएगी तो तू तब चले जाना। देख अभी शाम हो गई है, रात भी होने वाली है, साथ में तेरे एक छोटा बच्चा भी है, इस बारिश में कैसे इसे संभालोगी? रश्मि, नहीं नहीं माँ जी, मैं चली जाऊंगी। अरे अब मैंने बन बना लिया है और अपना सामान भी पैक कर लिया है। घर पर मेरी माँ के लिए मेरे भैया और भाभी कहीं घूमने गए हैं। अब मैंने उन्हें फ़ोन भी कर दिया कि वो खाना बना के तैयार रखें। मैं चली जाऊंगी माँ जी, कुछ नहीं होता, बारिश है तो क्या हुआ, आप मेरी फ़िक्र ना करो। राखी भी कहती है, नहीं नहीं भाभी, आपको इतनी बारिश में मैं जाने नहीं दूंगी। अभी भैया भी घर पे नहीं है, रहने दो भाभी, देखो कितनी तेज़ बारिश हो रही है, प्लीज़ आज मत जाओ। रश्मि, अरे अरे आप दोनों मुझे इतना क्यों कह रहे हो? अरे मैं थोड़ी छोटी बच्ची थोड़ा ही ना हूँ, मैं एक बच्चे की माँ हूँ, मैं ऑटो पकड़ कर चली जाऊंगी। देखो अब बारिश भी कम हो गई है, पानी भी ज़्यादा नहीं है, अब मुझे रोकने की कोशिश मत करो। मेरी दो टैक्सी पहले ही कैंसिल हो गई है और मेरा मूड ऑलरेडी ख़राब है, प्लीज़ मुझे मत रोको अब। रश्मि ने अपनी सास और ननंद की बात को नहीं माना और बैग उठाकर चलने लगी। तभी राखी कहती है, भाभी रुको जरा एक मिनट। रश्मि, अब क्या है, पीछे से ही टोक दिया तुमने। राखी कहती है, वो मैं आपको बाहर तक छोड़ के आती हूँ, लाइए बैग मुझे दीजिए। फिर राखी ने अपनी भाभी रश्मि को बाहर एक ऑटो में बैठा दिया। राखी कहती है, भाभी आराम से जाना और पहुँचते ही फ़ोन कर देना। रश्मि, हाँ हाँ फिक्र ना करो, मैं पहुँच कर फ़ोन कर दूंगी, चलो ठीक है बाय। फिर राखी रश्मि को ऑटो में बैठाकर घर वापस आ गई। फिर दो तीन घंटे बीत गए, रश्मि का फ़ोन ही नहीं आया। तो सुनीता कहती है, अरे राखी, तेरी भाभी ने अभी तक फ़ोन नहीं किया, अरे वो तो कब की पहुंच गई होगी, ज़रा फ़ोन करके पूछ तो। राखी फिर रश्मि को फ़ोन मिलाती है, पर उधर से फ़ोन स्विच ऑफ आता है। सुनीता कहती है, अच्छा उसकी मम्मी के फ़ोन पर फ़ोन करके पूछ। राखी फिर उनकी मम्मी के फ़ोन पर फ़ोन कर मिलाती है और रश्मि के बारे में पूछती है। रश्मि की माँ कहती है, राखी बेटा, रश्मि तो अभी तक नहीं आई और मैं भी उसका बहुत देर से इंतज़ार कर रही हूँ। राखी, क्या अभी तक नहीं पहुंची वो? घर से उन्हें गए तो बहुत देर हो गई है। रश्मि की माँ, क्या वो घर से निकल चुकी है, पर अभी तक तो वो यहाँ नहीं आई। अरे मेरी बच्ची फिर कहाँ गई? तभी राखी कहती है, अरे नहीं नहीं आंटी, ऐसा नहीं है, वो मैंने आपको इसलिए फ़ोन किया था कि उनका फ़ोन लग नहीं रहा था, आप बिल्कुल बिल्कुल भी फिक्र ना करो। वो ये कहकर गई थी कि वो तो अपनी सहेली के घर जा रही हैं। अच्छा आंटी, अब मैं भाभी की सहेली के फ़ोन पर फ़ोन कर लेती हूँ और पूछ लेती हूँ कि भाभी वहाँ पर हैं क्या, मेरी उनसे बात होते ही मैं आपकी भी बात करवा दूँगी। यहाँ पर राखी ने बात को संभाल लिया था कि कहीं उसकी माँ खामखा चिंता ना करे।
और अब राखी और उसकी माँ रश को रश्मि की फिक्र होने लगी थी। सुनीता कहती है, राखी बेटी अपनी भाभी को ढूंढ, पता नहीं वो कहाँ होगी। अरे उसकी माँ से तुमने झूठ ही कह दिया। बेटा अब मुझे रश्मि की बड़ी फिक्र हो रही है, अगर हमने रोहित को बताया तो वो भी खामखा टेंशन में आ जाएगा। राखी कहती है, माँ मैंने आपको कितना कहा था कि भाभी को इतनी बारिश में मत जाने दो, पर आपने ना सुनी और ना ही भाभी ने सुनी। पता नहीं अब वो कहाँ पे होंगी। अच्छा मैं जा रही हूँ उन्हें ढूँढने। देखो बारिश तेज हो रही है, सड़कों पर पानी भी भरा हुआ है, कोई रिक्शा भी नहीं मिलेगा, कोई नहीं फिर मैं पैदल ही ढूंढ लूँगी। सुनीता कहती है, बेटा छतरी लेके जा, बारिश तेज है। फिर राखी छतरी लेकर अपनी भाभी रश्मि को ढूँढने निकल पड़ी। वो पानी से भरी हुई सड़कों पर चल रही थी। रश्मि उसे कहीं भी नहीं दिख रही थी। तभी राखी को पानी में तैरता एक रुपट्टा दिखा। राखी कहती है, अरे ये चुन्नी तो भाभी के सूट की लग रही है। हे भगवान, मेरी भाभी और भतीजे को सही सलामत रखना, उनकी हर मुसीबत से रक्षा करना। तभी राखी के फ़ोन पर एक फ़ोन आता है और वो पास में एक बस्ती में दौड़ कर जाती है। बस्ती में दाखिल होते ही उसे एक छोटी बच्ची मिलती है। वो बच्ची राखी को अपने साथ अपनी एक टूटी फूटी सी झोपड़ी में ले जाती है, जहाँ पर उसकी भाभी रश्मि अपने बेटे चीकू को लिए बैठी थी। रश्मि के माथे पर चोट भी लगी थी। राखी कहती है, भाभी आप ठीक तो हो ना? आपके माथे पर ये चोट कैसे लगी और आप यहाँ पर कैसे आई? रश्मि, राखी मैं ठीक हूँ, चीकू भी ठीक है। वो पानी भरा था ना सड़क पर, तो वहाँ जो गड्ढा था वो मुझे नहीं दिखा, मैं उसमें गिर गई और ये तभी चोट मेरे लग गई। वो तो भगवान इनका भला करे रानी जी का, जिन इन्होंने मुझे देखा और मुझे संभाल लिया और चीकू को भी उठा लिया और गिरने नहीं दिया। हम दोनों को फिर ये अपने घर ले आई। उस ऑटो वालों ने तो मुझे थोड़ा आगे ही उतार दिया था क्योंकि पानी भरा था, उसका ऑटो पानी में स्टार्ट ही नहीं हो रहा था। बस फिर उसने मुझे बीच सड़क पे ही उतार दिया। फिर मैं परेशान होकर पैदल ही चलने लगी। तभी ये सब हो गया और मेरा फ़ोन भी पानी में गिरने के कारण बंद हो गया, इसलिए मैं तुम्हें फ़ोन नहीं कर पाई। फिर यहाँ आकर इनके फ़ोन से फ़ोन किया तुम्हें। मैं बहुत परेशान हो रही थी, पर राखी मुझे पूरा भरोसा था कि तुम मुझे ढूंढती ज़रूर आओगी। फिर राखी ने अपनी भाभी के आँसू पोंछे और चीकू को अपनी गोदी में ले लिया और उसे प्यार करने लगी। फिर उन्होंने रानी जी को धन्यवाद दिया। फिर राखी एक ऑटो से रश्मि को पहले अस्पताल ले गई। वहाँ पर डॉक्टर से पट्टी करवा के फिर वो वापस अपने घर गए।
सुनीता भी रश्मि की चोट देखकर डर गई। फिर राखी ने अपनी माँ को सारी बात बताई। फिर रश्मि कहती है, माँ जी सारी गलती मेरी ही है। इतनी बारिश और इतनी पानी भरी सड़कों में मुझे निकलना ही नहीं चाहिए था। मुझे ये समझना चाहिए था कि पानी भरी सड़कों पर चलने से दुर्घटना होने की संभावना बनी रहती है। अभी तो मैं बच गई हूँ, अगर कहीं कुछ ज़्यादा हो जाता या चीकू को चोट लग जाती तो मैं क्या मुँह दिखाती आप लोगों को। माँ जी मुझे माफ़ कर दो, राखी तुम भी मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम लोगों की बात नहीं मानी, मुझे आपकी बात सुननी चाहिए थी। राखी कहती है, कोई नहीं भाभी, आप और चीकू ठीक ठाक हो, हमारे लिए यही बड़ी बात है। अब एक काम करते हैं, वो रानी जी है ना और उनकी बेटी छोटी सी, वो जब बारिश रुक जाएगी ना तो उनके लिए कुछ गिफ्ट लेके जाएंगे, उन्होंने आपकी बड़ी मदद की थी ना। सुनीता, हाँ हाँ बेटा, एक दो दिन में चले जाना, तब तक बारिश भी रुक जाएगी। फिर बारिश रुकने के बाद रश्मि और राखी रानी के घर जाकर उसको गिफ्ट देते हैं। गिफ्ट पाकर रानी और उसकी बेटी बहुत खुश हुई और रश्मि ने अपने आप से अब ये वादा किया कि वो कभी भी जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेगी और अपने सास, अपने सास और ननद की बात भी सुनेगी। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.